नमस्कार दोस्तों, आज हम अपनी इस वीडियो में एग्जाम एनालिसिस करेंगे RRB NTPC 2020 एग्जाम का। तो 25 जनवरी 2021 को जो पहली शिफ्ट रही है उसमें जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं आज हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में हम जितने भी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे ये सभी 100% रियल क्वेश्चंस होंगे जो कि आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। तो अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, where is the headquarter of International Labour Organisation located. तो हम आपको स्टार्टिंग से ही बताते आ रहे हैं कि जितनी भी इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके हेडक्वार्टर कहाँ पे लोकेटेड हैं, वो कब स्टैब्लिश हुई थी, ये आपको ज़रूर याद रखना है, इंपॉर्टेंट रहता है और हर शिफ्ट में क्वेश्चन पूछा जाता है। तो इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका हेडक्वार्टर लोकेटेड है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। तो जिनेवा जो जगह है स्विट्जरलैंड में, वहां पे हेडक्वार्टर रहेगा इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का। बाकी और भी जितनी ऑर्गेनाइजेशंस रहेंगी उनका भी आपको याद रखना है, जिसकी सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पे आपको मिल जाएगी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Kolleru lake is located in which state of India. तो कोलेरू लेक जो होता है ये इंडिया की कौन सी स्टेट में लोकेटेड है? तो लेक हो गया, डैम्स हो गए, नेशनल पार्क्स हो गए, इनसे रिलेटेड भी एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है एग्जाम्स में। तो कोलेरू लेक जो है ये कौन सी स्टेट में है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की, वहां पे लोकेटेड है Kolleru lake. Atmospheric pressure is measured by using which device. तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो नापा जाता है ये कौन सी डिवाइस की मदद से नापा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बैरोमीटर। रिपीटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है और दोबारा पूछा गया है। तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर को नापने के लिए बैरोमीटर जो डिवाइस होती है इसका यूज किया जाता है। Who is the twenty fourth Tirthankar of Jain religion. तो तीर्थंकर जो होते हैं वो इंपॉर्टेंट रहते हैं, खास तौर से जो ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर होते हैं जैन रिलीजन के वो सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। तो ट्वेंटी फोर्थ तीर्थंकर कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा महावीर। महावीर जो थे ये ट्वेंटी फोर्थ चौबीसवें तीर्थंकर थे। और पहले की बात करी जाए तो पहले कौन थे? तो पहले थे आदिनाथ। ट्वेंटी थर्ड भी इंपॉर्टेंट रहते हैं, तो परशवा जो थे ये ट्वेंटी थर्ड तीर्थंकर थे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Khilafat movement was started in which year and from which city. तो हम काफ़ी बार डिस्कस करते हुए आ रहे हैं कि खिलाफत मूवमेंट हो गया, जलियांवाला बाग मैस्कर हो गया और रॉयलेट एक्ट हो गया, ये तीनों एक ही साल में पास हुए थे या फिर स्टार्ट हुए थे। तो वो कौन सा ईयर रहेगा? तो वो ईयर है 1919। और तीनों ही क्वेश्चन एग्जाम में जरूर पूछे जाते हैं। खिलाफत मूवमेंट के ऊपर भी पूछा जाता है, जलियांवाला बाग मैस्कर के ऊपर पूछा जाता है और रॉलेट एक्ट के ऊपर भी पूछा जाता है। तो खिलाफत मूवमेंट जो था ये स्टार्ट हुआ था 1919 में लखनऊ से। अगला क्वेश्चन देखते हैं, Impeachment process of president is related to which article? तो प्रेसिडेंट जो होते हैं, जो प्रेसिडेंट को हटाया जाता है तो उसका जो प्रोसेस होता है, जो इंपीचमेंट प्रोसेस होता है, वो कौन से आर्टिकल में बताया गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 62। आर्टिकल 62 में बताया गया है इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट के बारे में। अगर प्रेसिडेंट को हटाना हो तो उसके लिए क्या प्रोसेस होता है उसके बारे में बताया गया है आर्टिकल 62 में। What is the full form of IDN? IDN जो होता है उसकी फुल फॉर्म क्या होती है? तो फुल फॉर्म्स के ऊपर भी लगातार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछ रहे हैं। फर्स्ट फेज में दो से तीन क्वेश्चन हर शिफ्ट में पूछे जा रहे थे और सेकंड फेज में भी एक क्वेश्चन तो जरूर आ रहा है फुल फॉर्म्स के ऊपर। तो आईडीएन की फुल फॉर्म होती है internationalise domain name. Internationalise domain name जो होती है ये फुल फॉर्म रहेगी आईडीएन की। What is NCSM which comes under ministry of culture? तो मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है उसके अंडर जो एनसीएसएम आता है उसकी फुल फॉर्म पूछी गई है या फिर वो क्या होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा national council of science museum. तो national council of science museum जो होता है ये होता है एनसीएसएम जो कि अंडर आता है मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर के। तो एक ये क्वेश्चन पूछा गया है, इसको भी आप फुल फॉर्म का क्वेश्चन ही मान सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Who is awarded the Bharat Ratna in 2019? तो 2019 में भारत रत्न से किसे सम्मानित किया गया था? तो इस क्वेश्चन का आंसर तो हर कोई सही करके आया होगा, क्योंकि भारत रत्न जो होता है ये इंडिया का हाईएस्ट सिविलियन ऑनर होता है। तो ये सबको पता होता है कि 2019 में भारत रत्न किसको मिला था। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ the above. तो ये तीनों व्यक्ति हैं जिनको सम्मानित किया गया है भारत रत्न अवार्ड से 2019 में। तो इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन पूछा गया था, इनमें से आपको कोई ऑप्शन दिया गया होगा और वो आपका करेक्ट आंसर था। तो प्रणब मुखर्जी, भूपेन हजारिका और नानाजी देशमुख, इन तीनों को सम्मानित किया गया भारत रत्न अवार्ड 2019 में। 2020 में किसी को भी भारत रत्न अवार्ड नहीं दिया गया है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Kailash Satyarthi started which campaign in 1980? तो कैलाश सत्यार्थी जो हैं इनसे जो कैंपेन एसोसिएटेड हैं ये भी इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो कैलाश सत्यार्थी जो हैं इनके द्वारा जो कैंपेन स्टार्ट करी गई थी 1980 में, उसका क्या नाम था? तो उसका नाम रहेगा बचपन बचाओ आंदोलन। बचपन बचाओ आंदोलन जो था ये कैंपेन थी एक जो कि स्टार्ट करी गई थी कैलाश सत्यार्थी के द्वारा 1980, 1980 में। Sanchi Stupa was built by Ashoka in which state? तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है एग्जाम्स में, काफी बार रिपीट हो चुका है, अभी तक अभी तक पांच से छह बार इस क्वेश्चन को पूछा जा चुका है। सांची स्तूपा से घूम घूम के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि किसके द्वारा बनवाया गया, फिर दोबारा पूछा जाता है कि कौन सी स्टेट में लोकेटेड है। तो ये दो क्वेश्चन होते हैं जो सांची स्तूपा से पूछे जाते हैं। एक तीसरा क्वेश्चन रहता है यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट में सांची स्तूपा कब ऐड करा गया था। तो ये तीन क्वेश्चन काफी पूछे जा रहे हैं सांची स्तूपा से। तो सांची स्तूपा जो है ये बनवाया गया था सम्राट अशोक के द्वारा। अब ये कहाँ पे बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश जो स्टेट है इंडिया की, वहां पे लोकेटेड है सांची स्तूपा।
When a child is in the womb of mother that gets nutrition from, तो अगर कोई बच्चा जो होता है वो अपने माँ के पेट में होता है तो उस वक्त उसको जो न्यूट्रिशन पहुंचाया जाता है, जो बच्चे तक न्यूट्रिशन पहुंचता है वो किस चीज़ की मदद से पहुंचता है? तो प्लेसेंटा जो होता है इसकी मदद से न्यूट्रिशन पहुंचाया जाता है बच्चे तक माँ के पेट में। Sound intensity is measured in, तो साउंड इंटेंसिटी जो होती है ये किस चीज़ में मेजर करी जाती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा डेसिबल। डेसिबल्स जो होते हैं उसमें मेजर करा जाता है साउंड इंटेंसिटी को। Which instrument is use to measure earthquake, तो इंस्ट्रूमेंट के ऊपर ही दो क्वेश्चन पूछे गए आज की शिफ्ट में और साइंस से रिलेटेड काफी क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जिसकी मदद से अर्थक्वेक को नापा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सिस्मोग्राफ, सिस्मोमीटर और रिचर स्केल। ये तीनों जो होते हैं एक ही इंस्ट्रूमेंट होते हैं जिनकी मदद से अर्थक्वेक को नापा जाता है। In 1929 who hurled two bombs inside the Central Legislative Assembly in New Delhi, तो 1929 में किसके द्वारा दो बॉम्ब फेंके गए थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में न्यू दिल्ली में? तो हमारा आंसर हो जाएगा भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त। तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त जो हैं इन दोनों के द्वारा दो बॉम्ब फेंके गए थे सेंट्रल लेजिस्लेटिव असेंबली में न्यू दिल्ली में 1929 में। तो ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। Who is the current chairman of National Human Rights Commission, तो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन जो है उसके प्रेजेंट टाइम में चेयरमैन कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा H L Dattu. H L Dattu जो है ये चेयरमैन है ह्यूमन राइट्स कमीशन के। Kali 5000 electron accelerator is developed by, तो काली 5000 जो है जो कि एक इलेक्ट्रॉन एसिलरेटर है ये किसके द्वारा बनवाया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा डीआरडीओ और बीएआरसी। डीआरडीओ और बार्क के द्वारा, इन दोनों के द्वारा मिलकर बनाया गया है काली 5000 को। अब डीआरडीओ की फुल फॉर्म रहेगी defence research and development organisation और बार्क की रहेगी भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर। इन दोनों ने मिलकर काली 5000 को बनाया। डीआरडीओ का जो हेडक्वार्टर है वो लोकेटेड है न्यू दिल्ली में और भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर का हेडक्वार्टर है मुंबई में। 2019 Booker's Prize was given for the book, तो 2019 में जो बुकर्स प्राइज दिया गया है वो कौन सी बुक के लिए दिया गया? तो दी टेस्टमेंट और वुमेन और गर्ल वुमेन एंड अदर, ये दोनों बुक हैं जिनको 2019 में बुकर्स प्राइज से सम्मानित किया गया है। तो दोनों बुक तो दोनों बुकों के नाम आपको याद रखने हैं और इनके ऑथर्स का भी नाम आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। Mahotsav festival is celebrated in which state of India, तो एक क्वेश्चन फेस्टिवल से भी पूछा गया आज की शिफ्ट में कि महोत्सव फेस्टिवल कौन सी स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। तो महाराष्ट्र जो स्टेट है वहां पे सेलिब्रेट करा जाता है महोत्सव फेस्टिवल को।
Which of the following is a volatile memory. तो ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पहले भी ये क्वेश्चन पूछा गया था और अब ये फुल पूछा गया है कि वॉलेटाइल मेमोरी कौन सी होती है। तो उसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए थे जिसमें एक ऑप्शन था रैम। रैम जो होती है रैंडम एक्सेस मेमोरी, ये जो होती है ये एक वॉलेटाइल मेमोरी होती है। रोम जो होती है वो नॉन वॉलेटाइल मेमोरी होती है। Who was the successor of Chandragupta first. तो चंद्रगुप्त फर्स्ट और चंद्रगुप्त मौर्य दोनों अलग अलग हैं, ये आपको पता होना चाहिए। चंद्रगुप्त फर्स्ट जो थे उनके सक्सेसर कौन थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त जो थे ये सक्सेसर थे चंद्रगुप्त फर्स्ट के। Maulana Abul Kalam Azad trophy was instituted in. तो मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो थे उनकी जो ट्रॉफी थी वो स्टार्ट जो करी गई थी कौन से साल में की गई थी? 1956 से लेके 1957 में स्टार्ट करा गया था मौलाना अबुल कलाम आज़ाद ट्रॉफी को। Total member countries of International Monetary Fund IMF. तो दूसरा क्वेश्चन पूछा गया इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से कि इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड जिसको कि आईएमएफ के नाम से जाना जाता है, ये जो ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसके टोटल मेंबर कितनी कंट्रीज हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा 190। टोटल 190 मेंबर कंट्रीज हैं इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ऑर्गेनाइजेशन की। Dash is use to connect our bones from another bone. तो हमारी जो दो हड्डियां होती हैं उनको जोड़ने के लिए कौन सा टिश्यू होता है जिसकी मदद से वो दोनों हड्डियां जोड़ी जाती हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा लिगामेंट्स। तो लिगामेंट्स की मदद से हमारी जो दो हड्डियां होती हैं उनको जोड़ा जाता है। तो दोस्तों ये हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें और साथ ही हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। और दोस्तों ऊपर आपको आई बटन पे काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट प्लेलिस्ट मिल जाएंगी जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेंगी और साथ ही उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा, तो आप उनको ज़रूर देखें, उनसे आपको काफ़ी मदद मिलेगी। धन्यवाद दोस्तों।